राश्पती द्रौपती मुर्मू के कारेकाल का एक साल पूरा हो गया है राश्पती द्रौपती मुर्मू के कारेकाल का एक साल पूरा हुआ राश्पती द्रौपती मुर्मू आज से तीन दिवसीय दौरे पर उडिशा जाएंगी दिन्नेवसिय दौरे पर राश्पती मुर्मू विविन कारिकरमों में शामिल होंगी राश्पती मुर्मू आज से 27 जुलाय तक रहेंगी ओडिशा के दौरे पर जहां कई कारिकरमों में हिस्सा लेंगी राशपती मेजिकल छातरों के एक समूस से भी मुलाकात करेंगी यात्रा में की करीशुरुवात करेंगी राशपती ओडेशा की राजधानी भुबनेश्वर में राजभवन में एक नए भवन की आधार सिला भी रखेंगी 26 जुलाई को कटक में उडेशा उचिनायाले की 75 वर्ष समारो के समापन सत्र में भी शामिल होंगी राजपती तुरौपदी मुर्मू आपको बता दिए उनकी कारेकाल का एक साल पूरा हुआ और आज से तीन दिवसी उडेशा दौरे पर है जहां विभिन्य कारेकरमों में शामिल होंगी आज से 27 जुलाई तक रहेंगे उडेशा के दौरे पर राजपती मेजिकल छात्रों के एक समूँ से मुलाकात कर यात्रा की शुरूआत करेंगी इसके बाद में राजधानी वुपनेश्वर में एक कारेकरमों में हिस्सा लेंगे और उस पर अधिक जानकारी देने के लिए हमारे सहयोगी राजीव तिवारी फोन लाइन पर हमारे साथ जोड़ चुके हैं राजीव क्या है राशपती का कारेकरम कारेकरम में जातर मिंक्तर छात्रों के एक स्वगू से बातकीत करेंगी ये पठाई लिखाई से लंबानिश्वी पढ़ाई लिगाए महुत इंटेस्ट रही हैं राजपती तो उसके चर्जा भी करेंगी और इसी तोरन बताया जा रहा है कि नए राजभॉन के लिए राजपिला जो है बोजयसवर में रखेंगी और एक खाथ बाते लिए भी पशाथ सर्थ राजपिला जो है बोजयसवर में राजपिला जो है खाथ इसमीर स्फुरा जो हैरा कि जाजपिला जाएगा को पराजपिला जसे ने दो उससाया में रोजपिला जाधिना के लिए उस कालिक्रम को जाने के लिए से लिए नहीं कुले हुए जब राजपती दिसे माने की रहे है बिल्कुल जी राजीव हमारे साथ बने लए दुबार आपसे अपडेट लेंगे दूसरी ख़बर कियो